नमस्कार दोस्तों, मैं Nagina Sharma बोकारो से BOKARO GARDEN में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। दोस्तों, यहाँ आज जो मैं पौधा ला के रखी हूँ, ये बहुत खूबसूरत आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे होंगे। ये Plumeria pudica इसको बोलते हैं। इसके ढेर सारे नाम हैं दोस्तों। इसके नाम में आओगे आप तो इसको गोल्डन एरो भी कहते हैं, नाग चंपा भी कहते हैं। नाग चंपा कहने के पीछे इसका कारण है कि आप इसके पत्ते को देखोगे, इन नाग के फन के जैसा इसका पत्ता होता है, इसलिए इसको नाग चंपा भी कहते हैं। दोस्तों, इसको आप गिल, गिल्टेड स्पून के नाम से भी जानते होंगे, या कहीं पर कहीं पर आप इसको फीडल लीफ, फ्रंगी पानी, इस तरह के नामों से जानते होंगे। ये फैमिली जो है इसका एपोनेसी एई, एपोनेसी एई फैमिली का ये पौधा है। बहुत खूबसूरत इसमें फूल आते हैं, आप देख रहे हैं, लेकिन इसके फूल में कोई खुशबू नहीं आती है। दोस्तों, अभी इसके सॉइल के बारे में बातें करते हैं तो मैं जो सॉइल रखती हूँ इसी की चर्चा आपसे कर रही हूँ। मैं इसमें चूँकि पॉट में जब भी मैं पौधे लगाती हूँ तो 40% मैं खेत की सॉइल, 40% इसमें सैंड और 20% इसमें काउ डंग, वर्मी कंपोस्ट या पत्ते की खाद, जो कुछ भी अवेलेबल मेरे पास होता है उसको मिला दिया करती हूँ। इस तरह से सॉइल मिक्स इसका तैयार करते हैं। अब मैं यहाँ बात करूँ कि ये जो आप Plumeria pudica जो आप देख रहे हो, इसको सॉइल कैसी चाहिए? तो दोस्तों, इसको एसिडिक सॉइल चाहिए। तो एसिडिक सॉइल इसको चाहिए, इसलिए आप इसमें गोबर की खाद या आप वर्मी कंपोस्ट वगैरह आसानी से दे सकते हो। तो ये आप सॉइल की बात हो गई। अब मैं आगे बात करूँगी दोस्तों, इसको मैंने प्लांट को पॉट से जो नर्सरी वाला प्लास्टिक पॉट था उसे निकाल ली है। अब इसको मैं इसमें लगा देती हूँ। आप चाहे तो देख रहे हैं चिकनी मिट्टी में है, हल्की फुल्की आप ऊपर से थोड़ी सी मिट्टी हटा दे सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा इसको छेड़छाड़ नहीं करना है। आप इस बात का ख्याल रखें कि जब नर्सरी से पौधा लेकर आते हैं तो उसको बहुत ज़्यादा रूट बॉल को डिस्टर्ब नहीं करना होता है। अब मैं इसको हटा दी हूँ। अब इसके बगल में जो सॉइल रखी हूँ वो सॉइल मैं इसमें भर दे रही हूँ। दोस्तों, इसमें अच्छी तरह से सॉइल भर देनी है। और आप यहाँ देख रहे होंगे कि मेरी सॉइल पूरी गीली हो चुकी है। मैंने जो सॉइल बना कर रखी हुई थी, बारिश के कारण ये पूरी सॉइल गीली हो गई है। खैर कोई बात नहीं है, गीला होने से इसमें कोई परेशानी नहीं है। अब ये सॉइल में आप जब लगा रहे हो पॉट में, तो इस बात का भी आपको ख्याल रखना है कि इसका जो एक इंच आपको जगह खाली छोड़नी है। आप यहाँ देख रहे होंगे एक इंच इसकी जगह को आपको खाली छोड़नी है।
साथ ही आप इसमें पानी की बात करोगे तो मैं जो अभी लगा रही हूँ तो इसमें अच्छी तरह से पानी दे देनी है। जिस समय आप कोई भी पौधा लगाते हो उस समय उसमें अच्छी तरह से पानी दे देनी रहती है। दोस्तों, इसको मॉइस्ट सॉइल पसंद है, लेकिन जाड़े के दिन में बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना है। दोस्तों, इसको आप आसानी से कटिंग से लगा ले सकते हो। अगर आपके पास कहीं पर कटिंग मिले तो आप इसको लगा ले सकते हो, बहुत आसानी से लग जाती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसको गर्मी के दिनों में इसमें फ्लावर्स आते हैं। आप फ्लावर्स देख ही रहे हैं कितने खूबसूरत इसमें फ्लावर्स हैं। तो गर्मी के दिनों में आते हैं, ये स्प्रिंग से लेकर के समर तक एक खिलता है, लेकिन जाड़े के दिन में ये क्या करेगा कि फूल खिलना बंद हो जाएगा। और अगर आप बहुत ज़्यादा ठंड वाले एरिया में रहते हो, बहुत ज़्यादा ठंड आपके यहाँ पड़ती है, तो आपको सतर्क रहनी होगी, क्योंकि ये पौधा बहुत ज़्यादा ठंड बर्दाश्त नहीं कर पाता है। और इस पौधे से आप हाथ धो सकते हैं अगर ठंड में इसको आप इंडोर या फिर ग्रीन हाउस में नहीं ले गए तो। दोस्तों, अब इसकी बात करते हैं सन की। इसको सन चाहिए, फ्लावरिंग प्लांट है और अच्छी धूप चाहिए, पाँच से छः घंटे की धूप इसको ज़रूरी है। अब बात करते हैं इसमें पेस्ट वगैरह की परेशानी होती है तो आप इसमें नीम ऑयल का छिड़काव करते रहो, या फिर मैंने कई वीडियो आपको डाली है ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड पर, उसका छिड़काव करते रहो। दोस्तों, अक्सर क्या होता है कि प्रश्न में आ जाता है कि Plumeria में फूल नहीं आ रहे हैं, तो इसमें अलग से मैं एक वीडियो बनाने का सोच रही हूँ, लेकिन अभी आपको यहाँ पर शेयर कर दूँ कि आप हाई फास्फोरस, हाई फास्फोरस वाली फर्टिलाइज़र इसको देकर देखो, ten fifty ten, ten fifty ten fertiliser आप इसको देकर देखो तो आपके Plumeria, Plumeria में फ्लावर आने शुरू हो जाएंगे। मुझे चंपा निकल रहा था तो इसको चंपा भी कहते हैं। दोस्तों, ये हिंदी में इसको चंपा के नाम से भी जानते हैं हम लोग। साथ ही अब आपको मैं बात कर दूं कि चूंकि इसको एसिडिक सॉइल पसंद है, इसलिए आप इसमें कॉफ़ी के, कॉफ़ी भी दे सकते हो, चाय पत्ती दे सकते हो, वर्मी कंपोस्ट दे सकते हो, गोबर की खाद दे सकते हो। बोन मिल तो मैंने आपसे चर्चा की तो उसमें मैंने शायद नहीं ये बताई कि 40% सैंड और 40% खेत की सॉइल, 20% इसमें मैंने कंपोस्ट डाली है और 100 ग्राम के करीब मैंने इसमें बोन मिल भी डाली थी। बोन मिल बोलना मैं शायद मिस कर गई थी। तो ये फ़ायदेमंद इसलिए होगा कि बोन मिल जो है आपका फास्फोरस भी देता है और ये स्लो रिलीज फर्टिलाइज़र है, धीरे धीरे करके वो फर्टिलाइज़र आपका असर करते रहेगा और आपके पौधे को खुश रखेगा।
तो ये सब फर्टिलाइज़र आप दे सकते हो और इससे फ्लावरिंग आपकी इसी तरह होती रहेगी। एक पौधे आप लेकर आओगे तो कितने पौधे आप इसका बना ले सकते हो। तो दोस्तों इसको इस तरह से आप केयर करेंगे। जाड़े में ज़्यादा विशेष ख्याल इसका रखेंगे, जाड़े में पानी भी कम देनी है, फर्टिलाइज़र भी ज़्यादा उसमें कुछ नहीं देना है और इसका इस तरह से केयर करेंगे तो ये फ्लावरिंग करते रहेगा। दोस्तों अब इसकी बात कर लूँ कि प्रूनिंग की, तो आप देख रहे हैं कि एक ही ब्रांच इतना लंबा सा जा रहा है, ये बेहतर नहीं होता है। आप इसको हाइट में रख के प्रूनिंग कर दे सकते हो। फ्लावरिंग जब ये बंद कर दे तो इसका प्रूनिंग कर देना है और जहाँ पर आप प्रूनिंग करोगे वहाँ से दो तीन चार ब्रांचेज निकल सकते हैं और आपका प्लांट जो है बूशी हो जाएगा, जो देखने में काफ़ी खूबसूरत लगेगा। और नीम ऑयल वगैरह का तो आप इसमें इस्तेमाल करते ही रहेंगे, जिससे कि ये कीट से बचा रहे, पेस्ट से बचा रहे। और इस पर मैं अलग से भी वीडियो आपकी केयर की बनाने वाली हूँ, मैं आपको शेयर कर दूँगी। तब तक के लिए चलती हूँ, अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप सबों को नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और मेरे जिगर के टुकड़े को बहुत बहुत प्यार।